नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं देश विदेश की कुछ प्रमुख खबरों को। आज है भारतीय टीम के पूर्व कप्तान Mahendra Singh Dhoni का जन्मदिन। आज भारतीय टीम के पूर्व कप्तान और Captain Cool के नाम से मशहूर Mahendra Singh Dhoni का उनचालीसवां जन्मदिन है, जिसके बाद भारतीय टीम के वर्तमान कप्तान विराट कोहली से लेकर कोच Ravi Shastri तक ने इस मौके पर Mahendra Singh Dhoni को ढेरों शुभकामनाएं दी है, जिसके तहत विराट कोहली ने लिखा, Happy Birthday माही भाई, भगवान आपको अच्छी सेहत दे और हमेशा आपको खुश रखे। वहीं Ravi Shastri ने लिखा, Happy Birthday Youngster. वहीं हार्दिक पांड्या ने भी ट्वीट करके Mahendra Singh Dhoni को उनके जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं दी हैं, जिसके तहत उन्होंने ट्वीट कर लिखा कि आपके चिट्टू की ओर से मेरे बिट्टू को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। मेरा दोस्त जिसने मुझे एक बेहतर इंसान बनाना सिखाया और बुरे समय में मेरा साथ दिया है। चीन के मुद्दे पर US एक बार फिर आया भारत के पक्ष में। भारत चीन के बीच जारी तनाव में अमेरिका लगातार भारत का समर्थन कर रहा है। इसी क्रम में व्हाइट हाउस के एक शीर्ष अधिकारी ने एक बार फिर से अमेरिकी सेना द्वारा भारत और चीन के बीच जारी संघर्ष के संबंध में उसके साथ मजबूती से खड़ा होने का दावा किया है, क्योंकि कुछ दिनों पहले अमेरिकी सैनिकों द्वारा दक्षिण चीन सागर में आवाजाही बढ़ा दी गई है। व्हाइट हाउस के चीफ ऑफ स्टाफ मार्क ने बताया कि संदेश स्पष्ट है कि हम खड़े होकर चीन को या फिर किसी और को सबसे शक्तिशाली या प्रभावी बल होने के संदर्भ में कमान नहीं दे सकते हैं, फिर चाहे वो उस क्षेत्र का हो या ना हो। उन्होंने आगे कहा कि हमारा मिशन यह सुनिश्चित करना है कि दुनिया यह जाने कि हमारे पास अभी भी दुनिया का उत्कृष्ट बल मौजूद है। राजधानी दिल्ली में covid-19 मरीजों की संख्या में आई गिरावट, दिल्ली वासियों के लिए राहत भरी खबर सामने आई है। जहां एक तरफ कुछ दिनों पहले covid-19 प्रभावितों की संख्या बेलगाम बढ़ती जा रही थी, वहीं दूसरी तरफ जांच का दायरा बढ़ने से प्रभावितों की संख्या में गिरावट देखने को मिल रही है। मिली जानकारी के अनुसार बीते दिन दिल्ली में तेरह सौ उनासी नए मामले सामने आए हैं, जबकि एक दिन पहले ही पच्चीस सौ पांच रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई थी, जिससे पहले भी 2000 से ज्यादा केस रोजाना मिलना आम बात थी, मगर अब covid-19 प्रभावितों की संख्या में गिरावट देखने को मिली है। दिल्लीवासी थोड़ी राहत की सांस ले रहे हैं। वहीं केंद्र सरकार की तरफ से भी साफ तौर पर कहा गया है कि दिल्ली में पिछले तीन सप्ताह में संक्रमण दर तीस प्रतिशत से गिरकर दस प्रतिशत पर आ गई है। चीन को लेकर कांग्रेस ने एक बार फिर से कसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर तंज। चीन के मुद्दे को लेकर लगातार कांग्रेस भारत सरकार पर बयानबाजी करती नजर आई है। इसी क्रम में एक बार फिर से कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्र सरकार को आड़े हाथों लिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पिछले बयान पर माफी मांगे और खुद प्रधानमंत्री ने रक्षा मंत्री देश की जनता के सामने आकर स्पष्ट करे कि अभी लद्दाख की क्या स्थिति है। इतना ही नहीं, उन्होंने आगे यह भी कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस मौके का फायदा उठाना चाहिए, राष्ट्र को संबोधित करना चाहिए, देश को विश्वास में लेना चाहिए, देश में माफी मांगनी चाहिए और ये कहना चाहिए कि हाँ, मुझसे गलती हो गई है, मैंने आपको गुमराह किया है। वह कोई दूसरे शब्द का इस्तेमाल कर सकते थे कि आप अपने आकलन में मैं गलत था।
चीन को व्यापारिक स्तर पर गिराने की हो रही है पूरी तैयारी। भारत चीन के बीच सीमा विवाद भले ही कम हो गया हो, मगर व्यापारिक स्तर पर तनाव अभी भी जारी है। भारत के अंदर चीनी कंपनियों के बहिष्कार की मुहिम अभी भी जोर शोर से देखने को मिल रही है और यही कारण है कि भारत सरकार जल्द ही इस पर कोई बड़ा फैसला लेने जा रही है, जिससे चीनी कंपनियों के भारत में निवेश करने के प्लान को बड़ा झटका लग सकता है। सरकार ने चीनी कंपनियों को रोकने के लिए एक प्रस्ताव जारी कर दिया है, जिसके जरिए आने वाले समय में ऐसा किया जाना संभव होगा। मिली जानकारी के अनुसार पचास चीनी कंपनियों ने फिलहाल भारत में या फिर बाहर भारतीय कंपनियों में निवेश करने के प्रस्ताव दिया है। हालांकि सरकार द्वारा अप्रैल में लाए गए एक नए नियम के बाद से इससे सभी निवेश की स्क्रीनिंग होने लगी है जो भारत से लगती हुई सीमाओं से आए हैं। jaipur की एक कंपनी ने बनाया वीडियो कॉलिंग ऐप। jaipur की सूचना प्रौद्योगिकी कंपनी डेटा इंजीनियर्स ग्लोबल ने video conferencing app video meet विकसित किया है। कंपनी का दावा है कि इसके जरिए एक साथ 2000 लोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़ सकते हैं। कंपनी के संस्थापक और मुख्य कार्यपालक अधिकारी अजय दत्ता ने इस बात की जानकारी दी है और मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान कहा है कि इस ऐप के जरिए एक सत्र में लोगों के ऑनलाइन भाग लेने को लेकर कोई सीमा नहीं है, क्योंकि यह उपयोगकर्ताओं के पास बैंडविड्थ और होस्टिंग के उपलब्ध सुविधा पर निर्भर करेगा। इस ऐप के जरिए राजनीतिक रैली भी आसानी से की जा सकेगी। प्राइवेट ट्रेनों में कंपनियां जल्द ही तय करेंगी किराया। नेशनल ट्रांसपोर्ट की तरह ही साझा की गई रिपोर्ट के अनुसार प्राइवेट ट्रेन का किराया कंपनियां अब खुद तय करेंगी। प्लेन की तरह पैसेंजर्स की मर्जी की सीट के लिए एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। इतना ही नहीं, प्राइवेट कंपनियों द्वारा तय किए गए किराए में रेलवे की हिस्सेदारी भी होगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, इस साल 2023 तक 109 रूटों पर प्राइवेट ट्रेन चलाने की दिशा में रेलवे तेजी से काम कर रहा है, जिसके तहत एयरलाइंस की तरह प्राइवेट ट्रेन में भी मर्जी की सीट, बैगेज समेत अन्य सर्विस के लिए आपको एक्स्ट्रा पे करना होगा। इससे होने वाली कमाई ग्रॉस रेवेन्यू के तहत अकाउंट होगी और फिर रेलवे के साथ ग्रॉस रेवेन्यू का बंटवारा किया जाएगा। इतना ही नहीं, प्राइवेट ट्रेन को लेकर रेलवे ने हाल ही में प्राइवेट कंपनियों से प्रपोजल की मांग भी की थी। अमेरिका में भी TIK TOK समेत सभी चाइनीज ऐप्स को किया जा सकता है बंद। चाइनीज ऐप्स की परेशानी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। भारत में कुछ दिनों पहले उनसठ ऐप्स पर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगाए जाने के बाद अब रिपोर्ट की माने तो अमेरिका भी भारत की तरह ही इन ऐप्स पर प्रतिबंध लगा सकता है। मिली जानकारी के अनुसार चीन की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ सकती हैं। अमेरिका भी TIK TOK समेत चाइनीज सोशल मीडिया ऐप्स को बैन करने पर विचार कर रहा है। अगर ऐसा होता है तो आर्थिक तौर पर चीन को काफी ज्यादा नुकसान का सामना करना पड़ेगा। अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो ने इसे लेकर विचार करने की बात कही है। उन्होंने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा है कि मैं राष्ट्रपति के सामने गेट आउट होना नहीं चाहता हूं, इसीलिए यह ऐसा कुछ है जिसके बारे में हम विचार कर रहे हैं। चीन के साथ अमेरिका की पुरानी पॉलिसी को लेकर दूसरा रास्ता अपनाना होगा। Sushant Singh Rajput की Dil Bechara फिल्म ने बनाया रिकॉर्ड। Sushant Singh Rajput के जाने के बाद ही सभी लोगों ने सही उनके काम और टैलेंट के हिसाब से परखना शुरू कर दिया है। इसी क्रम में Sushant Singh Rajput की आखिरी फिल्म Dil Bechara का ट्रेलर बीते दिन रिलीज किया गया था, जिसके बाद इस ट्रेलर को रिलीज होने के बाद लाखों लोगों ने इसे देखा ही। यह ट्रेलर एक मिलियन लाइक को क्रॉस कर गया है, जिसके बाद इस फिल्म के ट्रेलर ने रिकॉर्ड बना लिया है। Dil Bechara का ट्रेलर यूट्यूब पर सिर्फ अंठानवे मिनट में 10 लाख लाइक्स पार करने वाला यह सबसे पहला वीडियो बन गया है। हालांकि सुशांत के प्रशंसकों को फिल्म के ट्रेलर का इंतजार काफी लंबे वक्त से था। ट्रेलर के रिलीज होने से पहले ही पचपन हजार लाइक्स मिल चुके थे। ट्रेलर रिलीज होने के बाद सोशल मीडिया पर सेलिब्रेट से लेकर के सुशांत के फैन ने रिएक्शन दिए हैं। covid-19 मरीजों से अब अस्पताल अपने मन मुताबिक दर नहीं ले सकेंगे। covid-19 के नाम पर अक्सर कई अस्पतालों ने मरीज से मोटे पैसे वसूले हैं, लेकिन अब covid-19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए जनरल इंश्योरेंस काउंसिल ने राज्यों और स्वास्थ्य विशेषज्ञों से बात करने के बाद अस्पताल और बीमा कंपनियों के लिए covid-19 के इलाज के लिए दर तय कर दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप सभी बत्तीस इंश्योरेंस कंपनी प्राइवेट हॉस्पिटल के साथ मिलकर काउंसिल द्वारा तय किए गए कोरोना के पैकेज का उपयोग करेगी। यकीनन काउंसिल द्वारा तय मूल्य निर्धारण करने के बाद लोगों को काफी ज्यादा सहूलियत मिलेगी। साथ ही मूल्य को लेकर हो रहे विवाद के भी अब खत्म होने के आसार जताए जा रहे हैं, जिसके परिणाम स्वरूप अब कोई भी नेटवर्क पार्टनर हॉस्पिटल मेट्रो शहर में आईसीयू और वेंटिलेटर के लिए पंद्रह हजार से अधिक चार्ज नहीं ले सकते। नॉन मेट्रो शहर में ग्यारह हजार दो सौ पचास रुपए से ज्यादा नहीं लिए जाएंगे। आइसोलेशन बेड के लिए आठ हजार, बॉडी स्टोरेज के लिए पांच हजार निर्धारित कर दिए गए हैं। शत्रुघ्न सिन्हा ने मध्य प्रदेश की सरकार पर कसा तंज। कांग्रेस नेता शत्रुघ्न सिन्हा एक भी मौका नहीं छोड़ते अपनी पिछली पार्टी भाजपा के खिलाफ बयानबाजी करने का। इसी क्रम में उन्होंने एक बार फिर से मध्य प्रदेश की सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा है कि मध्य प्रदेश में भाजपा तीन खेमों में बट गई है, महाराज, नाराज और शिवराज। जिसके बाद शत्रुघ्न सिन्हा के इस बयान के कई मायने निकाले जा रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, मध्य प्रदेश में शिवराज मंत्रिमंडल के विस्तार के बाद अटकलें लगाई जा रही थी कि कई भाजपा नेता नाराज चल रहे हैं। इन भाजपा नेताओं को मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिलने की वजह से इनकी नाराजगी देखने को मिल रही है। लेकिन ज्योतिरादित्य सिंधिया के कोटे से दर्जनों भर लोगों को मंत्री बनाए जाने के कारण कुछ भाजपा नेता की दावेदारी धरी की धरी रह गई है। इसीलिए मध्य प्रदेश फिलहाल तीन खेमे में बटा दिखाई दे रहा है। महाराज का मतलब ज्योतिरादित्य सिंधिया, नाराज का मतलब जिन लोगों को सीट नहीं मिली और शिवराज सिंह चौहान जिनकी सरकार है। भारत चीन सीमा पर तनाव कम होने के बावजूद द्विपक्षीय रिश्तों में दरार है कायम। भले ही भारत चीन के बीच द्विपक्षीय वार्तालाप के बाद सीमा विवाद थोड़ा कम होता नजर आ रहा हो, क्योंकि अधिकारियों की बैठक के बाद चीन ने अपने सैनिकों को एक दो किलोमीटर पीछे खींचने का फैसला सुनाया है, मगर भारत और चीन के बीच एलएसी पर द्विपक्षीय हितों में दूरी कायम है। आने वाले समय में चीन को भारत आर्थिक तौर पर तनाव देना जारी रखेगा, ताकि एलएसी पर किसी भी तरह के तनाव पैदा करने से पहले चीन दो बार जरूर सोचे। भारत में चीन के खिलाफ आर्थिक मुहिम की शुरुआत हो चुकी है। निर्माण कंपनियों के मोर्चे पर पुराना रुख कायम रहेगा। भारत की रणनीति आर्थिक मोर्चे पर चीन के खिलाफ निर्णय की प्रक्रिया कम करने की है, बल्कि भविष्य में धीरे धीरे बढ़ाने की है, जिस पर भारत की तरफ से कोई भी पुनर्विचार नहीं किया जाएगा। विश्वविद्यालय को परीक्षा कराने की मिली अनुमति। covid-19 के बढ़ते प्रभाव के बीच जहां दसवीं और बारहवीं की परीक्षा को स्थगित कर दिया गया था, सिर्फ यही नहीं अन्य परीक्षाओं को भी covid-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण और परीक्षार्थियों के सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए बंद करने का फैसला सुनाया गया था। वहीं अब उच्च शिक्षण संस्थान और विश्वविद्यालयों को फाइनल वर्ष की परीक्षा करवाने की अनुमति मिल गई है। गृह मंत्रालय की तरफ से मंजूरी दे दी गई है। शिक्षण संस्थान और विश्वविद्यालयों को परीक्षा आयोजित कराने की अनुमति नहीं थी, लेकिन गृह मंत्रालय ने उच्च शिक्षा सचिव को पत्र लिखकर इसकी मंजूरी दे दी है। जारी किए गए अनुमति के अनुसार विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के नियम शिक्षण सत्र के अंत में अंतिम वर्ष की परीक्षा आयोजित कराने का निर्देश देते हैं। ऐसे में स्वास्थ्य मंत्रालय ने covid-19 को लेकर जो भी नियम जारी किए हैं उनका पालन करते हुए परीक्षा आयोजित की जा सकती है। सब कुछ सही चला तो परीक्षा का आयोजन सितंबर महीने तक करवाया जा सकता है। भाजपा के बागी नेता यशवंत सिन्हा ने राजधानी पटना से शुरू की बदलो बिहार मुहिम। भाजपा के बागी नेता यशवंत सिन्हा ने कुछ दिनों पहले ही बिहार विधानसभा चुनाव में तीसरे पक्ष को तैयार करने का फैसला सुना दिया था, जिसकी शुरुआत उन्होंने पटना के शहीद स्मारक पर माल्यार्पण करके बदलो बिहार मुहिम से कर दी है। इसके बाद उनका पहला पड़ाव जहानाबाद है। वहीं जहानाबाद के बाद वो बोधगया, सासाराम, भभुआ, बक्सर, भोजपुर आदि जिलों का दौरा कर यशवंत सिन्हा वापस से राजधानी पटना लौटेंगे, जिसके तहत वो बिहार के सभी जिलों में जनसंवाद रैली के माध्यम से लोगों से जुड़ेंगे और सरकार के खिलाफ एक नई पार्टी खड़ी करेंगे। वहीं इस मौके पर उन्होंने विपक्षी दलों को निशाने पर लेते हुए कहा है कि राज्य की बदतर स्थिति के लिए राजग जिम्मेदार है। लगभग पंद्रह साल तक सत्ता में रहने के बावजूद विकास नहीं हो पाया है, इसलिए बिहार में अब एक नए रणनीतिक विकल्प की जरूरत है। WhatsApp अब मोबाइल समेत टीवी पर देगा जरूरी जानकारी। WhatsApp ने अपने सभी यूजर के लिए नई मुहिम की शुरुआत कर दी है, जिसके तहत WhatsApp ने भारत में अपने ब्रांड अभियान it's between you share किया है, जिसके तहत कंपनी ने कहा है कि इस मुहिम के जरिए वो बताएगी कि भारतीय एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में रहने के लिए किस तरह सुरक्षित तरीके से फेसबुक के स्वामित्व वाले प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। इस मुहिम के लिए WhatsApp ने बॉलीवुड निर्देशक गौरी शिंदे और विज्ञापन एजेंसी बीबीडीओ इंडिया की मदद भी ली है, जिसमें WhatsApp दो विज्ञापन बनाने वाली है, जिसमें दिखाया जाएगा कि कैसे उसके मैसेज भेजने, वीडियो कॉल करने या वॉइस मैसेज भेजने के फीचर्स लोगों को एक साथ जोड़ के रखते हैं। भारत में WhatsApp यूजर की संख्या 40 करोड़ से ज्यादा है और यह उसके लिए सबसे बड़े बाजारों में से एक है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, अर्थव्यवस्था की बदहाल स्थिति होने के बावजूद भारत सरकार द्वारा चीन की तरफ से किए गए निवेश को निरस्त करने का फैसला कितना सही है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।